दोस्तों बात करें तो mobile phone में privacy की बातें करते रहते हैं कि आखिर mobile phone को पर्सनल होना चाहिए, प्राइवेट होना चाहिए, मोबाइल की इंफॉर्मेशन फ़ोन के अंदर ही रहनी चाहिए। लेकिन आप लोगों को मालूम है, चाहे गूगल ले लो चाहे एप्पल ले लो, कहीं ना कहीं आपके फ़ोन को ट्रैक करते हैं और कहीं ना कहीं फ़ोन की इंफॉर्मेशन कुछ ना कुछ चीज़ें तो बाहर जाती हैं। लेकिन क्या हो कोई ऐसा फ़ोन हो मार्केट के अंदर जिसके अंदर आपको पूरी security देखने को मिल जाए। जी हाँ, यहाँ पे मैं कुछ ऐसे पांच ऐसे फ़ोन्स के बारे में बात करने वाला हूँ जो security Experts के द्वारा रिकमेंड भी किए जाते हैं और इनके अंदर आपको फुल फ्लैश security देखने को मिलती है। और सिर्फ इतना ही नहीं, लास्ट के अंदर मैं आपको एक ऐसी चीज़ भी बताने वाला हूँ जिसका यूज़ करके आप mobile phone को, अपने करंट फ़ोन को थोड़ा सा और ज़्यादा सिक्योर भी बना सकते हैं। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो सबसे पहले यहाँ पे जो फोन है वो है Purism Librem 5। इसकी खास बात यह कि स्पेशली डिजाइंड है जो कि आपको प्योर ओएस पे चलता हुआ देखने को मिलता है। अब प्योर ओएस के बारे में बात करें, ना ही ये android है ना ही आईओएस है, ये लिनक्स बेस्ड ओएस है जहां पे सारी ओपन सोर्स एप्लीकेशन चलाई जाती है और जिसके अंदर आपको कोई भी पेनिट्रेशन वगैरह देखने को नहीं मिलता। यहां तक कि इसके अंदर आपको डेडिकेटेड हार्डवेयर स्विच भी देखने को मिलता है जिसका यूज करके आप camera, microphone, power, wifi, Bluetooth सारी चीजें बंद कर सकते हो। चाहे किसी भी लेवल पे ट्रैकिंग हो रही हो वो यहाँ पे स्टॉप की जा सकती है। और ऐसे जो दूसरा फोन है वो है Bittium Tough Mobile 2C। अब देखा है तो एक रजिड फोन की कैटेगरी के अंदर आता है, जैसे रजिड फोन्स होते हैं ना, लेकिन खास बात इसके अंदर ये कि यहाँ पे आपको दो ऑपरेटिंग सिस्टम का चीज देखने को मिलती है। यानी कि पहला तो एक कस्टम android की स्किन जिसे आप रेगुलरली यूज कर सकते हो, लेकिन इसके अंदर आपको एक सेकंड ओएस का भी फीचर देखने को मिलता है जो कि है SecureOS। और SecureOS के अंदर सारी चीजें सिक्योर तरीके से सेव की जाती है। इवन यहाँ पे आपको built in always on VPN देखने को मिलता है, मतलब इंटरनेट से कनेक्ट होगा तो वीपीएन का यूज करके कनेक्ट होगा और आपकी जो इंफॉर्मेशन रहती है उसे प्राइवेट रखेगा, इंक्रिप्टेड रखेगा और सिक्योर रखेगा। और इंटरनेट से आप कोई भी डेटा या कोई भी वेबसाइट विजिट करोगे तो आपको आइडेंटिटी यहाँ पे आपकी प्रोटेक्ट होगी। और तो और यहाँ पे एडिशनल हार्डवेयर के privacy फीचर दे रखे हैं, जैसे कि जितने भी ब्लूटूथ, जीपीएस, वाईफाई हो गया, इन सबको एक बार में कट ऑफ किया जा सकता है और पूरे के पूरे mobile phone की फंक्शनलिटीज को लिमिट किया जा सकता है ताकि किसी भी लेवल की कोई भी ट्रैकिंग है वो यहाँ पे पॉसिबल ना हो पाए। और इसी के साथ ही यहाँ पे जो अगला फोन है वो है Blackphone 2। अब Blackphone 2 की खास बात यह है, जैसे android में कई बार आपको स्पेस देखने को मिल जाता है ना कि दो सेपरेट स्पेसेस देखने को मिल गए, यहाँ पर भी सेम खेले, यहाँ पर भी एक फोन में दो स्पेसेस है, एक पर्सनल एक प्राइवेट। लेकिन बात यह है कि पर्सनल और प्राइवेट स्पेस दोनों आपस में कम्युनिकेट नहीं कर सकते। प्राइवेट स्पेस का डेटा प्राइवेट स्पेस के अंदर ही रहता है, वो आगे कहीं शेयर भी नहीं होता। और इससे आपकी जो प्राइवेट इंफॉर्मेशन है वो पर्सनल इंफॉर्मेशन है वो मिक्स ना हो, प्राइवेट इंफॉर्मेशन जो रहती है ना वो फोन के अंदर ही रहे। ये काम होता है Blackphone 2 का। और ऐसे ही सिमिलर Sirin V3 है। अब Sirin V3 में भी क्या है, दो स्पेसेस बनाए गए हैं, लेकिन यहाँ पे डिफरेंस है कि दो सेपरेट ओएस काम करते हैं। पहला है रेगुलर android का और दूसरा है इनका एक SecureOS। SecureOS के अंदर बात यह कि यहाँ पे आपको एंड टू एंड इंक्रिप्शन देखने को मिलता है। इवन कॉल्स भी अगर आप लगाएंगे तो ऐसी ऐप दी गई जिसमें आपको एंड टू एंड इंक्रिप्शन देखने को मिले। यहाँ तक कि जो SecureOS रहता है इनका, वहां पे यूजर अपनी पसंद की एप्लीकेशंस तक इंस्टॉल नहीं कर सकता।
और सारी की सारी फंक्शनलिटी सिर्फ लिमिट कर रखी है जिसे यूजर के डेटा को यहाँ पे प्रोटेक्ट किया जा सके और कोई भी ऐप यहाँ पे कोई सी भी ऐप की परमिशन नहीं ले सके या फिर किसी भी टाइप का जो डेटा होता है वो बाहर नहीं भेज सके। और ऐसे ही सिरिन लैब्स का एक और फोन आता है, यानी कि जैसे Sirin V3 था, इनका एक और फोन है Finney U1। अब इसके साथ बात यह कि ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी पे बेस्ड है और इसके अंदर एक इंडिविजुअल क्रिप्टो वॉलेट देखने को मिलता है और इसलिए इसके अंदर आपको इंक्रिप्शन की एडवांस टेक्नोलॉजीज है जिससे ऑब्वियसली फोन को थोड़ा प्रोटेक्ट किया जा सकता है। और इस फोन की खास बात है कि ना ही android पे चलते, कस्टम सिरिन ओएस पे चलता है, जो कि खुद डिसेंट्रलाइज जो ऐप्स होती है ना सिर्फ उन्हें ही यहाँ पे रन करता है। और इसके अंदर आपका जो सारा डेटा वो यहाँ पे प्राइवेट रखा जाता है, privacy को भी यहाँ पे इंपॉर्टेंस दी जाती है। और सिरिन ओएस की खास बात है कि देखने के यूज करने में काफी ज्यादा यूजर फ्रेंडली और कोई देख के बता भी नहीं सकता कि सबसे ज्यादा सिक्योर ओएस आपको देखने को मिल रहा है यहाँ पे। और ऐसे ही यहाँ पे आपको Fairphone 3 देखने को मिल रहा है। अब Fairphone 3 की खास बात ये थी कि इसे रिसाइकल करके बनाने के लिए फोन को बनाया गया था ताकि थोड़ा ई वेस्ट कम किया जा सके। लेकिन इसके अंदर खास बात है कि दो ओएस को साथ में चला सकता है, पहला तो रेगुलर android और एक बात में चला सकता था Fairphone ओएस को जिसमें सारे डेटा इंफॉर्मेशन प्राइवेट रखी जाए। लेकिन इसके साथ ही बाद में इन्होंने ये किया कि इन्होंने सेकंड स्पेस ऐसा कर दिया कि यूजर अपनी मनपसंद का कोई भी ओएस अगर डालना चाहता है, जैसे उबंटू हो गया, लिनक्स हो गया या फिर कैलिक्स ओएस वगैरह, ऐसी कोई भी चीज अगर हो गई तो उसको यहाँ पे इंस्टॉल किया जा सकता है सेकंड स्पेस के अंदर और सेकंड स्पेस पे एक प्रॉपर सिक्योर android का एक्सपीरियंस लिया जा सकता है। मतलब रेगुलर काम करने के लिए नॉर्मल फोन यूज करो और अपनी मनपसंद का जो सेकेंडरी ओएस है वो आप इस फोन के अंदर यूज कर सकते थे। ये काफी एक अच्छी चीज थी। और ऐसे ही यहाँ पे Pine64 नाम के एक फोन का जिक्र है जो कि लिनक्स बेस्ड ओएस ही है, जैसे कि Purism Librem 5 फोन था ना जो सबसे पहले बताया था, वैसे ही लिनक्स बेस्ड ओएस को चलाता है। बस यहाँ पे डिफरेंस है कि privacy के लिए यहाँ पे कोई डेडिकेटेड ऑप्शन दे नहीं रखे, लेकिन ये फोन जो एप्लीकेशन जो रन करता है वो सारे के सारी ओपन सोर्स है। तो देखा तो ये कुछ फोन है जो कि privacy का ध्यान में रखे काफी तरीके से बनाए गए और इनके अंदर काफी अच्छी security है। लेकिन अगर आपको करंट फोन को ही ज्यादा सिक्योर बनाना है तो यहाँ पे GrapheneOS नाम की कस्टम रोम देखने को मिलता है जो कि android से डेराइव्ड है, लेकिन वहां पे privacy को लेकर काफी ज्यादा काम किया गया है। इवन बात करें तो यहाँ पे आपका जो सारा डेटा है वो फोन के अंदर ही रहेगा, बाहर किसी का शेयर नहीं रहेगा और privacy को सबसे ऊपर इसकी प्रायोरिटी रखी गई है। इवन GrapheneOS के बारे में नहीं पता ना तो खुद एडवर्ड स्नोडेन है ना, उन्होंने इसको रेकमेंड किया था Twitter पे। तो देखा जाए तो काफी एक अच्छी कस्टम रोम है और ये रिकमेंड किया जाता है किसी को privacy की ज्यादा चिंता है तो अपने करंट फोन में इस टाइप की कस्टम रोम अगर इंस्टॉल करता है तो उसकी जो privacy वो उसकी नेक्स्ट लेवल पे पहुंच जाएगी। तो दोस्तों ये कुछ ऐसे फोन्स थे, कुछ ऐसी रोम्स थी, कुछ के बारे में बताना चाहता था मैं, जिससे mobile phone की जो प्रोटेक्शन होती है, privacy होती है, उसे नेक्स्ट लेवल पे ले जाया जा सके। बाकी आप लोगों का इस बारे में क्या ओपिनियन है ये बात नीचे कमेंट बताना ना भूलना। वीडियो पसंद है तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you देखने के लिए। मैं आपको नेक्स्ट वन में। Good bye.